सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel and मेरा नाम है ऋतिक। एंड आज दोस्तों हम इस बात करेंगे सिविल इंजीनियर के कुछ बेसिक्स के बारे में। दोस्तों आज हम कुछ बेसिक्स के बारे में बात करेंगे जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है एक Civil engineering स्टूडेंट के लिए। तो दोस्तों ऐसे ऐसे क्वेश्चन हैं जो अगर आप साइट पे हो या साइट इंजीनियर हो या फिर आप कॉलेज में पढ़ते हो, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ये कंपटीशन में भी आती हैं, पूछे जाते हैं। एंड साइट अगर आप काम कर रहे हो, साइट पे भी हो तो वो भी आपको पता चलेगा। तो आज हम स्टार्ट करेंगे कुछ ऐसे बेसिक क्वेश्चन, देखते हैं, चलिए देखते हैं। तो क्या कह रहा है कि जो Clear Cover होता है, Clear Cover मेन रिइंफोर्समेंट के, उसके बारे में हम बात करेंगे। Clear Cover के बारे में बात करेंगे। जब हम हमारा rcc का वर्क होता है रिइंफोर्समेंट का, तो उस rcc वर्क में हम रिइंफोर्स जो प्रोवाइड करते हैं, उसके बाद हम Clear Cover कितना छोड़ेंगे, इसकी बात हम बात करेंगे। दोस्तों जो हमारा फुटिंग, फुटिंग जो होता है उसमें हम Clear Cover 50 एम एम प्रोवाइड करते हैं। 50 में जैसे हम कोई बीम दे रहे हैं, बीम तो बीम दे रहे हैं अगर हम कोई, तो दोस्तों उसमें हम कितने कवर प्रोवाइड करेंगे उसकी बात करें तो जैसे ये आपका रिइंफोर्समेंट हो गया, तो यहाँ से आप प्रोवाइड करोगे तो ये होता है आपका Clear Cover, ये होता है आपका Clear Cover. तो दोस्तों जो फुटिंग होता है उसमें 50 एम एम हम प्रोवाइड करते हैं Clear Cover. नेक्स्ट बात करें जो राफ्ट फाउंडेशन होता है, राफ्ट फाउंडेशन या फिर मैट फाउंडेशन आप कह सकते हैं, दोनों में से कोई। तो जो टॉप पे जो प्रोवाइड करते हैं हम राफ्ट फाउंडेशन के टॉप पे Clear Cover जो प्रोवाइड करते हैं वो 50 एम एम होता है। एंड बॉटम पे प्रोवाइड करते हैं हम 75 एम एम, कितना 75 एम एम। राफ्ट फाउंडेशन या फिर मैट फाउंडेशन के टॉप पे हम प्रोवाइड करते हैं 50 एम एम का एंड बॉटम पे प्रोवाइड करते हैं हम 75 एम एम का। नेक्स्ट दोस्तों जो स्टार, स्टार बीम होता है उसमें हम Clear Cover प्रोवाइड करते हैं 50 एम एम का। 50 एम एम स्टार बीम में हम प्रोवाइड करते हैं। एंड बीम, नॉर्मल बीम जो होता है बीम, उसमें हम 25 एम एम का Clear Cover प्रोवाइड करते हैं मेन रिइंफोर्समेंट से। दोस्तों आपको पता चल गया होगा Clear Cover क्या होता है। जो end, end of beam and main reinforcement की दूरी को हम, डिस्टेंस को हम Clear Cover कहते हैं। तो बीम में दोस्तों 25 एम एम प्रोवाइड करते हैं। And grade slab, grade slab जो होता है हमारा उसमें हम बीस परसेंट, बीस एम एम प्रोवाइड करते हैं, बीस एम एम का Clear Cover प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो स्लैब, स्लैब जो होता है उसमें हम 15 एम एम का Clear Cover प्रोवाइड करते हैं। कितना, फिफ्टी, फिफ्टीन एम एम का Clear Cover. अब नेक्स्ट हम बात करें तो फ्लैट स्लैब जो होता है, फ्लैट स्लैब उसमें भी हम 20 एम एम का Clear Cover प्रोवाइड करते हैं। कितना, 20 एम एम का Clear Cover प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट बात करें हम तो कॉलम, कॉलम जो होता है उसमें हम 40 एम एम का Clear Cover प्रोवाइड करते हैं। एंड सीयर वाल जो होता है उसमें 25 एम एम का Clear Cover प्रोवाइड करते हैं। स्टेयर केस होता है उसमें 15 M M and retaining wall जो होता है उसमें 25 एम एम प्रोवाइड करते हैं। कितना, 25 एम एम।
वाटर रिटेनिंग स्ट्रक्चर जो होता है उसमें बीस से बीस से तीस एम के बीच में हम प्रोवाइड करते हैं। कितना? बीस से तीस एम के बीच में। दोस्तों ये थे आज, आज के हमारे Clear Cover कि कौन से में कहाँ पर हम कितना Clear Cover प्रोवाइड करेंगे ताकि हमारा जो रिइंफोर्समेंट है वो अच्छे से वर्क कर सके। तो दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।